नमस्कार मित्रों, soldiers academy के यूट्यूब चैनल पर आप सभी सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं पुनः आपके सामने मैथ का क्लास लेकर उपस्थित हुआ हूँ। पिछले क्लासों में हम लोगों ने औसत का चैप्टर शुरू किया था, जिसमें पहला पार्ट आपका हो चुका है। मैंने औसत के प्रश्नों को हल कराया था पहले पार्ट पर आधारित। आज मैं दूसरा पार्ट लेकर आया हूँ। तो आप सभी लोग, जो लोग चैनल से जुड़े हुए हैं, सभी लोग, सभी लोगों को नमस्कार। चलिए मैं प्रश्नों को शुरू कर रहा हूँ। देखिए, पहला प्रश्न है कि छह संख्याओं का औसत बारह है, यदि प्रत्येक संख्या में से दो घटा दिया जाए तो नया औसत क्या होगा। देखिए, इस तरह के प्रश्नों को हल करने के लिए आप करोगे क्या कि इसको दो पार्ट में आप लगा सकते हो। पहले पार्ट में आपको करना क्या है कि यहाँ पर आप जानते हो कि औसत बराबर क्या होता है, तो आप जानते हो कि औसत बराबर होता है, औसत बराबर होता है पदों का योग बटे पदों की संख्या। ये औसत का सूत्र होता है। औसत बराबर होता है पदों का योग बटे पदों की संख्या। तो आप यहाँ देखो, छह संख्याओं का औसत बारह है, तो अब यहाँ पर छह संख्याओं का कुल योग कितना हो जाएगा। तो ध्यान दो, योग निकालने के लिए आप करोगे क्या कि पदों की संख्या का औसत में गुणा करोगे। तो पदों की संख्या छः है और उनका औसत कितना है बारह, तो बारह में छः का गुणा करोगे कितना आएगा बहत्तर। अब देखो दिया है यदि प्रत्येक संख्या में से दो घटा दिया जाए, तो देखो औसत संख्या घटाई जाने वाली, घटाई जाने वाली, जाने वाली कुल योग। अब घटाई जाने वाली कुल योग कैसे निकालोगे, तो कुल छः संख्या है, प्रत्येक में से दो घटाया जाएगा, तो दो का गुणा कर दो, छः दूना बारह। तो अब यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा नया औसत। कैसे निकालोगे, तो नया औसत निकालने के लिए नए योग में पदों की संख्या से भाग दो। तो देखो नया योग क्या हो जाएगा, तो बहत्तर में से बारह घटाओगे साठ हो जाएगा, और पदों की संख्या कितनी है छः है, छः दहा में साठ कितना आएगा दस। ये आपका आंसर होगा, जो कि आपका पहला ऑप्शन सही है। तो देखिए इसके लिए मैं ट्रिक आपको यहाँ पर बता देता हूँ। ट्रिक आपका है क्या कि आप करोगे क्या कि छः संख्याओं के औसत में से घटाई जाने वाली प्रत्येक संख्या का मान क्या करोगे, घटा दोगे, तो नया औसत क्या हो जाएगा, नया औसत बराबर हो जाएगा छः संख्याओं का औसत बारह है और घटाई जाने वाली प्रत्येक संख्या का मान कितना है? दो है। तो कितना आ जाएगा? दस। ये आपका आंसर हो जाएगा, जो कि आपका कौन सा ऑप्शन सही है? पहला ऑप्शन सही है। चलिए इसी तरह के प्रश्नों को मैं हल कराने के लिए अगला क्वेश्चन आपके सामने ले रहा हूँ। ध्यान दीजिए, हर टाइप के प्रश्न आपके सामने रखे जा रहे हैं। पहला टाइप का प्रश्न मैंने रखा है कि छह संख्याओं का औसत बारह है, यदि प्रत्येक संख्या में से दो घटा दिया जाए तो नया औसत क्या होगा। तो नया औसत निकालने के लिए आपको करना क्या है कि औसत बराबर आप सूत्र जानते हो कि पदों का योग बटे पदों की संख्या। तो दो नियम है, पहले नियम से आप लगाओगे तो देखो पहला नियम आपका यह है कि छह संख्याओं का योग कुल कुल योग कितना होगा? बहत्तर होगा, और घटाई जाने वाली कुल कुल योग कितना होगा? तो बारह। अब बारह बहत्तर में से बारह को घटा दोगे कितना आएगा? साठ। तो नया औसत क्या हो जाएगा? तो नया योग बटा पदों की संख्या। नया योग क्या होगा? साठ, साठ में से छः, साठ में छः से भाग करो कितना आएगा? दस। यहाँ पर मैंने आपको एक ट्रिक बताया है, उस ट्रिक के थ्रू आप अगर प्रश्नों को हल करते हो तो बहुत बेहतर तरीके से आपका हल हो जाएगा। जब भी इस तरह का प्रश्न आता है आप क्या करोगे, जो पुराना औसत दिया है उसमें से घटाई जाने वाली संख्या को क्या करोगे, घटा दोगे, तो आपका क्या निकल जाएगा, नया औसत। आपको अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए हम इस पर एक और प्रश्न अगला देखते हैं इसी तरह का। तो देखिए यहाँ दिया है सात संख्याओं का औसत सात है, यदि प्रत्येक संख्या को सात से घटा दिया जाए तो नई संख्याओं का औसत क्या होगा। तो देखो इस तरह का भी प्रश्न हल करने के लिए आप दो नियम निकाल सकते हो। एक पहला नियम आपका यह है कि देखो सात संख्याओं का कुल योग क्या होगा, सात संख्याओं का कुल योग। अब सात संख्याओं का कुल योग निकालने के लिए पदों की संख्या में औसत से गुणा कर दो, कितना हो जाएगा, उनचास। अब देखो सात संख्याओं का कुल योग कितना हो गया, उनचास। और यहाँ कहा है कि यदि प्रत्येक संख्या को सात से गुणा किया जाए तो नई संख्याओं का औसत क्या होगा। तो देखो आप यहाँ नया योग निकालने के लिए क्या करोगे, तो नया योग निकालने के लिए आप क्या करोगे, पुराने योग में, पुराने योग में जितने से गुणा करने के लिए कहेगा उससे गुणा करोगे। तो पुराने योग में सात से आप गुणा करोगे तो पुराना योग क्या है, उनचास, और इसमें सात से गुणा करोगे तो नया योग निकल जाएगा। अब नया औसत क्या हो जाएगा, तो नया औसत बराबर आपका हो जाएगा नया औसत बराबर पदों का योग बटे पदों की संख्या। तो नया योग नया योग कितना है? उनचास गुणे सात, और पदों की संख्या कितना है? सात। सात से सात कट जाएगा, कितना आ जाएगा? उनचास। देखो यहाँ पर आपका आंसर क्या आएगा? उनचास, जो कि आपका चौथा ऑप्शन सही है। तो देखो इसका ट्रिक कैसे लगाओगे, तो इसके लिए एक ट्रिक मैं बता रहा हूँ आपको। ये ट्रिक आपका क्या है कि नया औसत निकालने के लिए, नया औसत निकालने के लिए अब आप करोगे क्या कि पुराने औसत के साथ प्रत्येक संख्या को, को सात से गुणा करना है। जितने से गुणा करने के लिए कहेगा उतने से आप क्या करोगे, गुणा कर दोगे। पुराने औसत के साथ आप क्या करोगे, सात का गुणा करो, कितना आ जाएगा, उनचास आ जाएगा। तो यह आपका आंसर होगा। तो ध्यान दीजिए कि जब भी इस तरह का प्रश्न आए, यदि आप बहुत तेज़ी से लगाना चाहते हो तो आपका तरीका क्या होगा कि पुराने औसत के साथ गुणा की जाने वाली संख्या का गुणा कर दोगे तो आपका क्या निकल जाएगा, नया औसत निकल जाएगा। अब देखिए घटाना पर और गुणा पर प्रश्न हो चुका है। अब हम माइनस पर करते हैं, प्लस पर करते हैं। देखो प्लस पर प्रश्न को हल करने के लिए आप करोगे क्या, तो देखो यहाँ पर एक क्वेश्चन मैंने रखा है कि दस संख्याओं का औसत क्या है, तेरह। यदि प्रत्येक संख्या में चार जोड़ दिया जाए तो नया औसत क्या होगा। तो इसको भी आप दो तरीके से लगा सकते हो। पहला तरीका आप अपनाओगे कि यहाँ पर नया कुल योग कितना होगा, कुल योग, तो देखो पुराना कुल योग कितना होगा, तो दस गुणे तेरह कितना आ जाएगा, एक सौ तीस। अब देखो नया योग निकालने के लिए आप करोगे क्या कि यहाँ पर नया योग निकालने के लिए यदि प्रत्येक संख्या में चार जोड़ दिया जाए, तो देखो एक संख्या में चार जोड़ा जाएगा तो दस संख्या में कितना जोड़ा जाएगा, चालीस। तो नया योग क्या हो जाएगा, नया योग निकालने के लिए आप करोगे क्या कि पुराने योग में जितना जोड़ेंगे तो प्रत्येक संख्या में चार जोड़ेंगे तो दस संख्या में कितना जोड़ेंगे, चालीस। अब आपका यहाँ पर कितना आ जाएगा आंसर, तो आपका हो जाएगा एक सौ सत्तर। अब नया योग आपका एक सौ सत्तर हो गया तो नया औसत कितना हो जाएगा, तो नया औसत बराबर आपका हो जाएगा नया योग बटे पदों की संख्या। तो नया योग कितना है एक सौ सत्तर और पदों की संख्या कितना है दस है, जीरो से जीरो कट जाएगा, कितना आ जाएगा सत्रह। यह आपका आंसर है। तो ये आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा, दूसरा। अगर आप इसको ट्रिक से लगाना चाहते हो तो इसके लिए आपका ट्रिक यही है कि ध्यान दो कि नया औसत निकालने के लिए आप करोगे क्या कि नया औसत बराबर हो जाएगा पुराने औसत में जितनी संख्या को जोड़ने के लिए कहता है उतना आप क्या करो, जोड़ दो, तो क्या आ जाएगा आपका आंसर आ जाएगा। तो ध्यान दीजिए, तीन प्रश्न मैंने तीन नियम की तरह बताया। एक जब घटाने की बात करता है तो घटाने में आप करोगे क्या कि पुराने औसत में से घटाई जाने वाली संख्या को घटा दोगे तो नया औसत निकल जाएगा। अगर गुणा करने की बात करता है तो पुराने औसत के साथ गुणा की जाने वाली संख्या के साथ गुणा कर दोगे तो आपका नया औसत निकल जाएगा। अगर जोड़ने की बात करता है तो आप पुराने औसत में जितनी संख्या को जोड़ने के लिए कहता है अगर उसको आप जोड़ दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। तो ध्यान दीजिए, ये तीन तरह के प्रश्न हैं जिनको हल करने का एक बेहतर बेहतर तरीका मैंने बताया। साथ साथ मैं बेसिक भी बताया। क्यों बेसिक मैं बता रहा हूँ? बेसिक इसलिए बता रहा हूँ कि आप यदि बेसिक समझोगे तभी आपको ट्रिक समझ में आएगा। इसलिए आपको मैंने दो दो तरीका बताया। एक तरीका आपका ट्रिक वाला है और एक तरीका आपका क्या है, बेसिक है। तो आप दोनों नियमों को अच्छे तरीके से समझे रहोगे तो प्रश्न को हल करने में कोई कठिनाई नहीं होगी। जब भी इस तरह का प्रश्न आता है आप ट्रिक से ट्रिक से चाहोगे तो ट्रिक से लगा सकते हो, बेसिक से चाहोगे तो बेसिक से लगा सकते हो। चलो अगला प्रश्न हम आपके सामने रख रहे हैं। देखिए अगला प्रश्न आपके सामने रखा गया है, प्रथम पचास संख्याओं का औसत क्या होगा। तो ध्यान दो, प्रथम पचास कहा रहा, प्रथम का मतलब होता है प्रथम प्राकृतिक संख्या एक होती है और एक से स्टार्ट करते हैं और पचास तक की प्राकृतिक संख्याओं का औसत निकालना है। तो इसके लिए आपको एक पॉइंट याद रखना है कि प्रथम यन प्राकृतिक संख्याओं का औसत होता है n plus one by two. तो ध्यान दो, यन मने कितनी संख्या, अंतिम पद होता है यन मने कितनी संख्या, मने पचास संख्या कहेगा तो पचास, साठ कहेगा तो साठ। तो यहाँ पर कहा है प्रथम यन प्राकृतिक संख्याओं का औसत। तो ध्यान दो, प्रथम यन प्राकृतिक संख्याओं का औसत होता है n plus one by two. ये बहुत ही I am P है परीक्षा की दृष्टि से, क्योंकि परीक्षा में डायरेक्ट सूत्र ही आपसे पूछ लिए जाते हैं। तो आप यहाँ पर औसत निकालने के लिए करोगे क्या कि प्रथम पचास प्राकृतिक संख्याओं का औसत निकालने के लिए आप करोगे क्या कि पचास में आप एक जोड़ दो, यन का मान कितना है पचास है, तो पचास प्लस एक बटा दो क्या हो जाएगा इक्यावन बटा दो। इक्यावन में जब दो से भाग करोगे तो आपका आएगा पच्चीस दशमलव पाँच जीरो। ये आपका आंसर आएगा, जो कि आपका कौन सा सही है, डी वाला सही है। तो ध्यान दीजिए, कभी भी इस तरह का प्रश्न आता है तो आप डायरेक्ट लगा सकते हो। यदि आपसे कहता है कि पचास प्रथम पचास प्राकृतिक संख्याओं का औसत क्या होगा, तो यन के स्थान पर पचास रखो, एक जोड़ दो, बाई टू कितना हो जाएगा पच्चीस दशमलव पाँच जीरो।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। दिया है तीन के प्रथम दस अपवर्त्यों का औसत। ध्यान दो कि इसी अपवर्त्य को हम लोग पहाड़ा के नाम से जानते हैं। अपवर्त्य बराबर क्या होता है? पहाड़ा होता है। अपवर्त्य बराबर क्या होता है? पहाड़ा। इसका मतलब यह है कि तीन के प्रथम दस अपवर्त्यों का औसत पूछा है तो आप इसको ऐसे भी कर सकते हो कि तीन के प्रथम दस पहाड़ों का औसत। तो ध्यान दो, किसी भी संख्या के दस अपवर्तों का औसत होता है, संख्या में पचपन का गुणा कर देंगे और दस से भाग करेंगे, क्योंकि एन इंटू फिफ्टी फाइव ये होता क्या है तो किसी भी संख्या के दस पहाड़ों का योग तो एन गुणे पचपन और बटा पदों की संख्या। तो यहाँ से औसत आप निकालोगे तो औसत बराबर आपका क्या हो जाएगा, औसत बराबर आपका हो जाएगा तीन गुणे पचपन बटा दस। अब यहाँ पर कितना हो जाएगा, एक सौ पैंसठ बटा दस। अब आप दस से भाग करोगे क्या आ जाएगा, सोलह दशमलव पाँच। यह आपका क्या होगा, आंसर होगा, जो कि आपका कौन सा ऑप्शन सही है, चौथा ऑप्शन सही है। ध्यान दीजिए सोलह दशमलव पाँच। तो यहाँ पर अगर इस तरह के प्रश्नों को पूछता है कि तीन के प्रथम दस अपवर्त्यों का औसत क्या होगा, तो इसके लिए आप क्या करोगे, तीन में पचपन का गुणा करोगे और दस से भाग करोगे। यदि चार का पूछता है तो चार में पचपन का गुणा करोगे, दस से भाग करोगे। यदि आपका ग्यारह का पूछता है तो ग्यारह में दस का गुणा करोगे, ग्यारह में सॉरी ग्यारह में पचपन का गुणा करोगे और दस से भाग करोगे तो आपका क्या हो जाएगा, औसत निकल जाएगा। तो ये औसत निकालने का एक बेहतर तरीका है, बेहतर सूत्र है, जिसकी सहायता से हम लोग औसत निकाल सकते हैं आसानी से। चलिए अगला प्रश्न मैं आपकी स्क्रीन पर रख रहा हूँ। देखिए दिया है कि लगातार पचास सम संख्याओं का औसत क्या है। तो ध्यान दीजिए, इसके लिए आपको ध्यान देना है कि लगातार, लगातार मतलब होता है, लगातार का मतलब एकदम शुरू से चलने वाली, एक दो तीन चार जैसे चलता है तो उसी तरह शुरू वाली सम संख्या दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह, इस तरह से अगर कोई भी सम संख्या का क्रम चल रहा है तो उसका औसत क्या होगा, तो लगातार चालीस सम संख्याओं का औसत निकालने के लिए आप क्या करोगे, इसके लिए आप एक सूत्र अपनाओगे कि लगातार यन सम संख्याओं का औसत होता है यन प्लस वन। क्या होता है, लगातार यन सम संख्याओं का औसत होता है यन प्लस वन। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान दीजिए आप औसत निकालने के लिए क्या करोगे, तो औसत बराबर आपका हो जाएगा यन का मान कितना है चालीस, और चालीस में आप एक जोड़ दो कितना आ जाएगा इकतालीस। ये आपका आंसर हो जाएगा, जो कि आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा, तीसरा ऑप्शन सही होगा। तो देखिए जो भी प्रश्न है मैं उसके लिए एक आसान से आसान तरीका बताने का प्रयास कर रहा हूँ। अगला क्वेश्चन मैं आपके स्क्रीन पर रख रहा हूँ, आज का अंतिम प्रश्न है, ध्यान दीजिए आज का अंतिम प्रश्न आपके सामने है।
कि पाँच सदस्यों के एक परिवार की औसत आयु तीन वर्ष पहले सत्रह थी। एक बच्चा के जन्म के बाद परिवार की वर्तमान औसत आयु वही रह गई, तो बच्चे की वर्तमान आयु क्या है? ध्यान दीजिए, तीन वर्ष पहले पाँच सदस्य की औसत आयु कितनी है? सत्रह वर्ष। वर्तमान में पाँच ही सदस्य हैं, तो वर्तमान में पाँच सदस्य की औसत आयु कितनी हो जाएगी? तीन वर्ष जुट जाएगा, क्योंकि तीन साल पहले जा रहे हैं, तो पहले से वर्तमान में आने के लिए जितना साल पहले रहते हैं उतना साल पहले वाली औसत आयु में जोड़ देते हैं। तो तीन साल पहले व की सत्रह, तीन साल के, तीन साल पहले की औसत आयु में आप क्या करोगे, तीन जोड़ दो तो कितना आ जाएगा, ये वर्तमान। तो वर्तमान में पाँच सदस्यों की औसत आयु कितनी हो गई, बीस हो गई। अब कह रहा है कि परिवार में एक बच्चा जन्म लेता है, तो ध्यान दो, एक बच्चा जन्म लेगा तो यहाँ पर क्या होगा, सदस्यों की संख्या बढ़ के छः हो जाएगी। तो औसत आयु वही रह गई, मतलब क्या है, जो तीन साल पहले थी वही रह गई, मतलब सत्रह ही रह गई। तो कितना साल घट गई, तीन साल घट गई। अब ध्यान दो कि पुराने सदस्य संख्या का घटे हुए औसत के साथ गुणा कर दो और बढ़े हुए सदस्य संख्या का नए औसत के साथ गुणा कर देते हैं और दोनों गुणनफल को जोड़ देते हैं। तो ध्यान दो यहाँ पर क्या हो जाएगा, पाँच तिहाई पंद्रह माइनस पंद्रह और प्लस एक का सत्रह में गुणा करेंगे सत्रह, माइनस पंद्रह प्लस सत्रह बराबर हो जाएगा दो वर्ष। अब ये दो वर्ष क्या आएगा, तो ये दो वर्ष किसका आयु हो जाएगा, तो बच्चे की, बच्चे की वर्तमान आयु क्या होगी, दो वर्ष बच्चे की वर्तमान आयु होगी, जो कि कौन सा ऑप्शन सही होगा, पहला ऑप्शन सही होगा। एक बार मैं दोबारा इस तरह के प्रश्नों को हल करने के लिए बता रहा हूँ कि आपको करना क्या है कि तीन वर्ष पहले पाँच सदस्यों की औसत आयु कितना है, सत्रह साल है, तो वर्तमान में पाँच सदस्यों की औसत आयु कितनी हो जाएगी, बीस साल हो जाएगी। अब एक सदस्य बढ़ रहा है तो सदस्यों की संख्या छः हो गई, तो औसत आयु वही रह गई, मतलब जो तीन वर्ष पहले थी वही रह गई, सत्रह वर्ष ही रह गई। तो सत्रह वर्ष रह गई तो कितना साल घट गया वर्तमान से, तीन साल घट गया। अब इसको आप हल करोगे तो देखो, बढ़े हुए पुराने सदस्यों की संख्या का घटे हुए औसत के साथ गुणा करते हैं और बढ़े हुए सदस्य संख्या का नए औसत के साथ गुणा करते हैं, दोनों गुणनफलों को आपस में जोड़ दीजिए और जोड़ने के बाद जो आपका मान आएगा वही क्या हो जाएगी, बच्चे की वर्तमान आयु हो जाएगी। तो I hope कि आपको मेरे द्वारा बताए गए प्रश्न बहुत ही बेहतर तरीके से समझ में आए होंगे। तो यदि आपको मेरा लेक्चर समझ में आ रहा है तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, यदि चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें।
आप सब्सक्राइब करेंगे तभी हमको पता चलेगा, शेयर करेंगे, लाइक करेंगे तभी हमको पता चलेगा कि मैं जो भी आपको लेक्चर दे रहा हूँ यह आपको बहुत ही अच्छा लग रहा है। यदि आपको किसी भी प्रश्न में परेशानी हो या कोई भी सुझाव हो तो आप अपने कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट लिख सकते हैं, मैं उसको ज़रूर पढ़ूँगा और आपके सुझावों को, आपकी समस्याओं को हल करूँगा, आपके सुझावों को स्वीकार करूँगा। तो आज के लिए इतना ही, ही धन्यवाद।